ओके गुरू लोग तो फिर क्या कहके इस वीडियो को सुरू करूं इतने खुशे मुझे आज तकी अब रुक रुक ट्रस्ट मी बहुतों के दिल तूटने वाले हैं और मैं सीध है डायेक मुद्दे पर आता हूँ यहीं पर बोलता हूँ कि भाई यह के ड्रामा सबके लिए नहीं है थोड़ा साथ ध्यान से सुनना अगर इस के ड्रामा को ले करके आप सच में सीरियस हो पहले देखो यह जान लोग कि यह ड्रामा किस ओडियन्स को टार्गेट करता है उसका जवाब है दोस्ट कि जो यह के ड्रामा है बड़ दोस्ट यह स्रीज आपके काम की नहीं है लेकिन इनकेस भाई अगर आप एक रोमांटिक फैन हो तो बस स्वागत है आपका इस व्यूडियो में थोड़ा सागर बेसिक डिटेल की बात के तो इसके सिवन को देखने के लिए आपको ट्रल 9 एपसोड देखने जिनकी जो लेंथ हो 40-25 मिट के बीच में देखने को मिलती है अपको निटफिक्स में मिल जाएगी सबसे अच्छी बात है कि इसको हिंदी डब में रिलीस किया गया है हिंदी डब इसकी काफी ओसम है लेकिन इनकेस अगर आप के ड्रामा इसको बैट करके फैमिली के साथ देखना पसंद करते हैं जिसका नाम है डूना बंदी प्यार में धोखा खा चुकी है और अपनी चीजों में वो मगन रहती है जब भाई उसके सारे दिन सुट्टा मार करके निकलते रहते हैं तो उसकी मुलाकात होती है एक दिन वांजू के करेक्टर से वांजू जो कि भाई सिविल इंजिनियर की पढ़ाई करने आता है और इसमें जो देखने को मिला वो एक डिफरेंट था मेरे कॉले में भाई टीचर लोग फाड़ कर रख देते थे असाइन्मेंट दे करके अंडर वियर भी धुनने का टाइम नहीं मिलता था लेकिन जो अपना वांजू है उसको अंडर वियर धुनने का ही टाइम नहीं मिलता बलकि वो प्यार कर वाड़ता है डूना से अब ये डूना से प्यार कैसे होता है और इनकी जो complicated एक love story सुरू होती है जिसमें ये दूसरे को ना बता पाते हैं ना जता पाते हैं पट प्यार करते रहते हैं तो इनका end result क्या निकलेगा and जो other character है इनके past से जुड़े हुए उनका इनकी love story पर impact क्या निकलेगा ये सब ज दूगा कि अगर आप डाय हाड फैनों बेसुजी को तो इस चीज को आपको मिस नहीं करना पूरी स्रेज में इस बंदी ने आग लगा दिया and जिसे साबसे इस के डामा में बेसुजी को प्रिजेंट किया गया वह बहुत बहुत जादा खुद सुरू लगती है आपको यह से इस में मज़ा आज आएगा दूसरा सबसे बड़ा रेजिए इस सको देखना कि कि in case अगर आपको complicated love stories देखना पसंद तो यह सचीज आपके लिए कि इस के ड्रमा के एक एक सीन पर लिखा है romance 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 अगर आप दिन भर romance में दूबए रहते हो उसी को खाते हो उसी को पीत प्रोडक्शन वेलू या फिर जो सॉंग्स हो गया सुनने को मिलेंगे या जो इंट्रो सॉंग्स सुनने को मिलेगा वो भी काफी ज़्यादा जबर्दस्त है लेकिन दोस्त अब अगर बात के प्रॉब्लम की मीन्स मुझे क्या चाने लगा तो सबसे पहला रिजन आता है कौन सही कौन गलत कौन किससे प्यार कर रहा है बट इसके अलावाज जो इसमें एक ट्विश्ट होने चाहिए वहां पर इसकी जो कहानी वह मात खाती मतलब आपको ऐसा कुछ भी सर्प्राइजिंग देखने को नहीं मिलता जिसको देखकर के आप उचल पड़ो सब कुछ ब बस आप इससे इसको देख सकते हो इस सीज में जो आपको एक्टर्स की परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी जो उनकी केमिस्टी देखने को मिलेगी एंड उस केमिस्टी में जो आपको ओम्फ मिलेगा उसको देखकर के आपको मज़ा आ जाएगा मेरी बात के तो मेरी नहीं यह एक decent romantic Korean drama है जो कि एक बार देखा जा सकता है केवल और केवल romance के लिए अदरवाइस वे कुछ ऐसा extra odd नहीं या फिर surprising देखने को नहीं मिला जिसकी विज़स में आपको इसको highly highly recommend करो नहीं, सब कुछ बहुत जादा average था इसलिए मैं इस K-drama के season को overall जच करते औरेट करूँगा 7.3 out of 10 अगर आपने इसको देख लिया तो आपका experience कासा था camera works में लिख करके जरू बताना और हाँ आपको ending कैसे लगी ये भी लिख करके बता सकते हो साथी साथ इसके season में इसकी कहानियों को खतम कर दिया गया season 2 नहीं आएगा तो वीडियो पसंद आएगे तो इस वीडियो को लाइक करना चैनल को सब्सक्राइब करना अगर आपने अभी तक नहीं सब्सक्राइब किया अगर आप तर्किस ड्रामा देखना चाहते हैं तो आप मेरी इस वीडियो को चेक कर देना बाकि मैं फ़र्स में तो आपने वीडियो में तिल देन बाबाद